Subscribe कीजिए Learn EEE channel को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। हेलो दोस्तों, Learn EEE channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जगदीश जोशी। दोस्तों इस video में हम डिस्कस करेंगे Solenoid Valve के बारे में। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम आज के टाइम में एक ऑटोमेशन की बात करें, हम किसी भी सिस्टम को ऑटोमेटिक करने की बात करें तो दो चीज़ों का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है इसमें। नंबर वन हाइड्रोलिक और नंबर टू Solenoid Valve. क्योंकि हाइड्रोलिक जहाँ पे रहेगा वहाँ पे Solenoid Valve ज़रूर यूज होता है। तो आप इस video को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना कर दें। आप हमें सोशल मीडिया साइट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं आपको video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकॉन है उस बेल आइकॉन को ऑन करना मत भूलना। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि Solenoid Valve होते क्या हैं, तो ये इमेज देखिए आप, यहाँ पे ये दो Solenoid Valve मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखे हैं और एक ये है, ये हाइड्रोलिक कंट्रोल Solenoid Valve है। यहाँ पे हम इस Solenoid Valve से हाइड्रोलिक का प्रेशर कंट्रोल करते हैं। अगर हम बात करें Solenoid Valve होता क्या है, तो सिंपली जैसे कि इसके नाम से ही वाल्व है, मतलब कि लास्ट में वाल्व आ रहा है ना, Solenoid Valve. तो वाल्व का काम ही यही होता है कि हम इसको ऑन या ऑफ, मतलब किसी भी फ्लो को, अगर कोई भी चीज़ फ्लो हो रही है तो उसको हम ऑन या ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम मतलब मान लीजिए जो हमारे घरों में जो टंकी लगी होती है, टंकी के मतलब नीचे एक वाल लगा होता है जिसको हम मैनुअली टंकी का जो पानी है उसके फ्लो को हम कंट्रोल कर सकते हैं, ऑन या ऑफ कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से इंडस्ट्री में हम क्या काम करते हैं, अब वहाँ पे हम किसी आदमी को बार-बार मतलब कि ऑन या ऑफ करने के लिए खड़ा नहीं कर सकते, तो उसके लिए हम क्या काम करते हैं, हम चाहते हैं कि जो हमारा फ्लो है वो ऑटोमेटिक कंट्रोल हो, वो ऑटोमेटिक he on हो और ऑटोमेटिक he of हो। जब हम चाहें तो ऑटोमेटिक वो हमारे मतलब कि रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऑन और ऑफ हो जाए। तो उसके लिए हम इन Solenoid Valve का यूज करते हैं, ठीक है। इनकी वर्किंग और इनका Construction कहाँ कहाँ पे ये यूज किए जाते हैं, सब कुछ हम इस video में डिटेल में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप इस video को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आप कुछ भी मिस ना कर दें। तो जैसे कि हम बात कर रहे थे कि जो Solenoid Valve होते हैं ये फ्लो को कंट्रोल करने के लिए यूज किए जाते हैं। यानी कि कोई भी फ्लो है, या मान लीजिए किसी पाइप में ऑयल जा रहा है, तो हम चाहते हैं कि जो ऑयल है हमारा वो मतलब कि कितनी क्वांटिटी में जाना चाहिए, या फिर वो ऑयल जो है हमारा कितना प्रेशर के साथ जाना चाहिए और कितने टाइम के बाद ऑफ हो जाना चाहिए। तो उसके लिए हम ऑटोमेटिक ही हम सिस्टम, मान लीजिए हमने पीएलसी में प्रोग्राम डाल दिया तो पीएलसी खुद इसको कमांड करेगा और कमांड करने के बाद इसको ऑफ कर देगा। वो किस तरीके से करेगा वो हम आगे आपको अभी बताने वाले हैं, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से अगर हम इस Solenoid Valve की बात करें तो देखिए यहाँ पे जो ये सिंगल Solenoid Valve था, यानी कि यहाँ पे जो वाल्व था ये सिंगल वाल्व था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डबल वाल्व है। देखिए एक ये है और एक ये है। अब यहाँ पे क्या होता है कि एक इनलेट होता है, दूसरा आउटलेट होता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है कि अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम इसके पार्ट्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, तब जाकर के आपको ये डायग्राम और अच्छे से समझ में आएगा। इसमें जो मेन पार्ट्स होते हैं, अगर हम इलेक्ट्रिकली बात करें तो इलेक्ट्रिकली इसमें देखिए यहाँ पे एक हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाल्व, मतलब कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक कॉइल होती है, ठीक है, ये वाली ये वाली कॉइल होती है। और जो ये ऊपर का ये वाला हिस्सा है, देखिए ये वाला हिस्सा, ये इसका कनेक्टर होता है, ठीक है, जिससे कि हम इसमें सप्लाई देते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये वाला सिस्टम है, सेम यही सिस्टम हमारा यहाँ पे भी होता है और ये इसका कनेक्टर है, ठीक है, ये वाला इसका कनेक्टर है, इसको हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये होगी हमारी कॉइल की बात और ये हो गया हमारा कनेक्टर। और सेम इसके अंदर एक प्लंजर होता है जो कि वाल को ऑन और ऑफ करता है, ठीक है। और सेम यहाँ पे एक हमारा एक मतलब कि प्लंजर होता है, रॉड टाइप की होती है, जो कि जब इसको हम जैसे ही इस कॉइल को सप्लाई देते हैं तो ये प्लंजर मूव करता है आगे और पीछे की तरफ, तो हमारा जो इस वाल होता है वो ऑन और ऑफ होता है। ऑन कब होगा? जब हमारा ये इस कॉइल को हम सप्लाई देंगे, तो जैसे ही इसमें सप्लाई देंगे तो इसमें एक मैग्नेट बनेगा और मैग्नेट बनते ही ये इस प्लंजर को अपनी तरफ खींचेगा और वाल हमारा ऑन हो जाएगा और जो फ्लो है वो फ्लो मतलब कि कोई भी ऑयल है या कुछ भी है वो फ्लो करने लगेगा आगे की तरफ, ठीक है। मान लीजिए आगे की तरफ इसने ऑयल को फ्लो करने लगा, लेकिन जब ये ऑफ हो जाएगा, यानी कि जब हम इसमें इलेक्ट्रिसिटी इसकी काट देंगे तो ये प्लंजर दोबारा से अपनी होम पोजीशन पे आ जाएगा और फ्लो को रोक देगा, ठीक है। तो जैसे कि हमने यहाँ बताया था कि हमारी कॉइल होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल होती है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये वाली दिखा रखी है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल है, इसकी ये वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल है। अब मान लीजिए ये इसका इनलेट है, यहाँ पे कोई भी प्रेशर आया, चाहे वो हाइड्रोलिक का आया या फिर कोई भी ऑयल आया, ठीक है, यहाँ से आया, आने के बाद देखिए यहाँ पे क्या है, ये प्लंजर ऑफ कंडीशन में है इस टाइम पे, तो यहाँ पे क्या है, ये आउटलेट में जा नहीं पा रहा है। अब आउटलेट में कब जाएगा, जैसे ही हम इसको इलेक्ट्रिसिटी देंगे तो इलेक्ट्रिसिटी देते ही क्या होगा, प्लंजर यहाँ से उठ जाएगा और उठते ही ये इसका फ्लो यहाँ से आया और आने के बाद इधर चला गया, ठीक है। अगर हम इलेक्ट्रिकली बात करें तो इलेक्ट्रिकली इसमें जो हमारा मेन चीज़ होती है वो हमारी सिर्फ यहाँ पे एक कॉइल होती है, जो कि ये वाली, ठीक है। हमें जो कंट्रोल करना होता है, हमें सिर्फ इस कॉइल को कंट्रोल करना होता है, बाकी का ये सारा मैकेनिकल का पार्ट है, जो भी इसमें मूवमेंट होता है ये मैकेनिकली होता है, ओके। हमारा काम जो होता है वो सिर्फ इस कॉइल को सप्लाई देना होता है, लेकिन हमें ये नहीं है कि अगर ये मैकेनिकल का पार्ट है तो हमें इसके बारे में पता नहीं होना चाहिए, हमें इसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यूअर जो होता है वो यही चाहता है कि आपको इलेक्ट्रिकल के बारे में तो आप एक्सपर्ट हो ही, लेकिन थोड़ा बहुत आपको मैकेनिकल की भी नॉलेज हो, तो आपको थोड़ी बहुत मैकेनिकल की भी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है।
तो सेम हमने इसको यहाँ पे सप्लाई दी है, कॉयल है हमारी और यहाँ पे ये वाली कॉयल है। जैसे ही हमने इसको यहाँ से इनलेट में दिया, देने के बाद ऐसी हमने सप्लाई दी तो ये प्लंजर ऊपर की तरफ हो गया और यहाँ पे हमको सप्लाई मिलने लग गई। सेम अगर हम इसकी सप्लाई काट देंगे तो दोबारा से प्लंजर इसका होम पोजीशन पे आ जाएगा, यानी कि ऑफ कंडीशन में आ जाएगा और ये ऑयल का फ्लो है जो यहाँ पे रुकने लग जाएगा। ओके, रुक जाएगा। तो गाइज यही है इसका Solenoid Valve का कंप्लीट वर्क। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो आप हमें प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर किया कीजिए। अगली video में हम हाइड्रोलिक के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि देखिए Solenoid Valve के बारे में हमने जान लिया तो हमें हाइड्रोलिक के बारे में भी पता होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हाइड्रोलिक आज के टाइम में इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज होने मतलब कि होता है। ठीक है, हम कोई भी स्लाइड है, स्लाइड को अप या डाउन, राइट लेफ्ट कुछ भी करना चाहते हैं तो हम हाइड्रोलिक का यूज़ करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि जो हमारी क्रेन होती है, मतलब हाइड्रोलिक क्रेन, क्रेन होती है, हाइड्रा जो होता है वो भी हाइड्रोलिक से ही चलता है। ठीक है, तो हम हाइड्रोलिक के बारे में कंप्लीट आपको डिटेल में अगली video में बताएंगे। तो अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी हमारी न्यू वीडियो मिस ना कर दें। आप हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी download कर सकते हैं, ऐप का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सिंपली आप गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी download कर सकते हैं। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्द मिलते हैं अपनी अगली video में।